तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं VGU मतलब बेवे का नन्द Global University जो जैपुर राजिस्तान की प्राइबिट यूडिवस्टी है और जानी मानी यूडिवस्टी में नाम आता है इसका तो पूरी की पूरी डिटेल डिसकेशन इस वीडियो में हम उसकी करने वा अब अगर कुछ और जाना चाहना है इंजीनिरिंग से रिलिडिट कुछ डाउट है डिस्प्यूट है कोई कॉल समझ नहीं आ रहा कोर्सिस क्या बहतर होगा आपके लिए या कैसे करियर सुनिश्चित किया जाएए सारी जानकारी आपके लिए परसनली जानना चाहते हैं त उसकिल से 10-11 साल का आठ से 10 साल का अनुबह है 2012 पर इस्टाबलेजड हुई है योनिवस्टी है जैपुर पिंक सिटी के नाम से मशूर है अपने आप में इंडर्स्टियल बेसिक्स में भी बहुत ही मजबूत है और बहुत सारी योनिवस्टी हैं इंजीनिरिंग को लेके ब बिलकुल नहीं बूलना है अच्छे के ना भाई चलिए तो भाई विवी का अनंदी उर्वस्टी क्या है इसके साथ तो भाई यह बता रहे है कि हाँ एक लीडिन्ग उर्वस्टी में इनका दर्जा सुमार होने वाला है या हो गया है यह तो यही बोल रहे हैं दीरे-दीरे इन्हें टाइटल्स मिले हैं रिकोगनीजर्स मिले हुए अलाग अलाग इस्टिडीशन के दारा तो वह हम देखेंगे कौन-कौन से क्या मिले हुए है यह आप देख पार होगे यहां गई देख लो आप रहा कि लगतार दो सालों से इसके अलाबा फोर स्टार रेटिंग मिली हुई है और बहुत सारी चीज़े हैं गो ग्रीन मुम्मेंट इको फ्रेंडली स्टुक्चर है उसमें भी इनको हाँ एसो चैम ने इनको वह दिया हुआ है यह सारी चीज़ें के कारण क्या है एक्सिलाइंस राप्त किया हुए है और या इंड्वीशन मिल जाएगा तो सबसे पहले हम बात करना है चुकि यह यूनिवस्टी हो गई है ग्रोप आफ इंस्टिटूशन ग्रोप आफ यूनिवस्टी बोल रहा है तो भाई यहां पे हर प्रकार के कोर्से कंड़क्ट होंगे केवल इंजीनरिंग के ने बाकी सारे भी होंगे लेकिन स्पेसिफिक हम यहां इस वीडियो में केवल इंजीनरिंग की बात कर रहे हैं याद रखिएगा तो अगर आप चाह रहे हैं जानना कि क्या बैस्ट होगा आपके लिए इसमें या किसी और यूरिवस्टी में कौन सी स्टीम ले लें कौन से हां क्या प्रि यानि कि हम बीटेक करेंगे छे चार साल गाय छे लाग रुपे लगेंगे यह एट्यूशन फीज है अगर आप रुकेंगे और रहेंगे खाएंगे पीएंगे तो वह अलग इस्ट्रुक्चर लगवक सीम एक लाग रुपे का यहां पड़ जाता है तो वही 10-12 लाग में आ किता है इंट्रेंस एक्जाम इस्टाइबल के यह फिर स्टेट लेबल के हो जैसे यहां पर राजिस्थान का साइट होता है आर साइट बोलता है या फिर यूनिवस्थी लेबल के जो खुद विभेकानन्द यूनिवस्थी का हां जी इंट्रेंस एग्जामेनेशना स्टेट के माम लें तो स्यूर इट जिसको बोलते है तो यह विभेकानन यूनिवस्थी का भी इंट्रेंस इग्जामेनेशन उसके बिएस़स पे आपको एड्वीशन मिल जाएगा अब ऑप्शन सारे दे दिये इनने कैसे भी आपको और रहना खाना मालो एक से दो तो यानि 2 लाग रुपे और एबरेज मालो 2-5 लाग रुपे वो हर कोई खर्च नहीं कर सकता या फिर इंवेस्ट नहीं कर सकता और बहुत सारे परिवार भारत में कैसे हैं मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं हर को इतना कर सुन की इंकम ही होती है साल पर की दिनिया और वो कहां से बच्चे पर इतना कर्च कर दे तो अगर आप भी जा रहा है कोई ऐसा इंस्टिशन जो की कमफीस में अच्छा काम घरा देता हो या आपके लिए क्या बैस्ट हो सकता है यह जानना तो profile analysis form नहीं भूलना है फिलप करना चले आगे हम बात कर लें यहाँ पर dream companies के लिए dream job के लिए भी बच्चे यहाँ पर आते हैं अलाकि इन्होंने बहुत ज़्यादा इसमें बताया नहीं है यह बड़ी-बड़ी companies के नाम देख रहोंगे जैनस ओपो इन्फोस इसपाइजू टाटा अटा सेमसिंग वेटीम बगेरा तो यह जानी मानी के रामी नाम हैं इन इसके जो बच्चों को आके यहां से प्लेस्ट कर रही हैं maximum 10 लाग का और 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 चार लाग के पैकेजिस जो हैं वो इनके गए हुए हैं तो बहुत ही अच्छा पूमेंस ऐसा बहुत नहीं सकते हैं लेकिन ठीक है नासे तो बहुत अच्छा इसके अलाबावा स्कॉलर से भ आप जाएंगे तो कॉलेज में कॉलेज लेवल के मिल जाते हैं कुछ प्राइबट स्कॉलर्ट बगेर मिल जाते हैं वो आप अबेल कर सकते हैं इन्हों ने बहुत जादा नहीं परसेंट बेस्ते बता हुए कि अगर आपकी डुएल धुल क्लास में 65 से प्यृप्रतिश्यत है तो 10 प्रतिशत की फужक्षर में आपको क्या हो जाएगा वेव अफ हो जाएगा या हफिर 75 से जादा है तो आपको भई 25 प्रतिशत वे वाफ हो जाएए इससे ज्यादा का नहीं बता है लेकिन उससे क्या ही फरक पढ़ता है कौई बात रहीं infrastructure जिसके नाम पर यह मजबूती से खेल रहे हैं infrastructure ही important है क्योंकि infrastructure private university में बच्चों को वो तबज्जों देता है जिसके लिए आते हैं दिखावा जो बोल सकते हैं वो important है क्यार भाई क्या तो campus है आए हाए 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 देखने में शांदार लगने वाला 35 एकड में फैला हुआ य जो है royal infield जो बच्चे चाहते हैं बच्चे क्या लड़के चाहते हैं most probably लड़कियां कम important क्यूंकि भारी होती न गाड़ी मैं भी कई बार कोसिस करता हूं कि भारी हो जाती नहीं चलती फिर वो है ना अगर बिदक जाती है तो royal infield ने खुद का training के लिए पूरा का पूरा व बना के रखा हुआ बच्चों को practice के लिए तो आप समझ पा रहे हैं कि यह बच्चों को केबल किताबी ग्यार नहीं थोड़ा सा practical अनुभाव भी provide करवा रहे हैं तक ही बच्चे आंगे जाके कुछ futuristic सोच कर पाएं और अच्छा practical पढ़ाई कर पाएं तो यह सारी चीजों क के अलावा फिर वहीं चीज रिपीट की हुई है कि क्यों सारे बच्चे prefer कर रहा है maximum बच्चे वीजियो prefer कर रहा है तो देखो यार यह जितने भी awards आप बता रहे हैं इनमें कोई भी government award नहीं है यह ना private institution की awards है या recognition है जो की मान नहीं होते गवर्मेंट के मिलें आपको तो वो अपने आप में बड़ी बात होती है और उसके लिए promotion नहीं करना पड़ा तो यह promotion की बाते हैं बाकि हाँ अगर आप target कर रहे हैं तो यह सारी चीज़े मैंने आपको बताई दिये otherwise और भी options हो सुकते हैं आपके लिए क्या कैसा best होगा यह जानना है तो आपकी profile के अधार पर नीचे profile analysis form में उसको fill up करिए और आपके लिए best क्या होगा यह हम पताएंगे बाकि सारे colleges चाहे courses हो इनकी जानकारी तो हम आपको प्रबाइड करते ही रहते हैं तो नीचे या next video मे अंगली जानकारी के साथ मिलेंगे तब तक के लिए जैएद।